आगरा मैटरों के लिए 8 किलो मेटर लंबी बनेगी सुरंग आगरा मैटरों के अब अंडर ग्राउंड स्टेशन पर होगा काम 8 किलो मेटर लंबी खोदी जाएगी सुरंग जाने कितनी कहां से कहां तक बनेगी सुरंग और कौन से होंगे स्टेशन दोस्तों इस से पहले आप से गुजारी से आप हमारे Instagram के Link ओडिस्क्रिप्शन में से follow कर सकते हैं विडियो को Like करें चैनल को Subscribe करें विडियो को जाजी से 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 चल रहा है काम आगरा में मेट्रों पर काम क्या जा रहा है तक इस्टेशन एलिवेटीड है लेकिन अब जल्दी इसके बाद के तीन स्टेशनों ताज महल आगरा फोटर ताज जामा मस्जिद पर काम सुरू होगा खास बात यह है कि अगले तीन स्टेशन अंडर ग्राउंड होगे इन तीनों इस्टेशनों के लिए सुरंग को दी जाएग प्राउंड इस्टेशनों के लिए काम सुरू किया जएकिता चार न्यजे इस्टेशन अंडर मेड्राउंड डिया काम सुरूटर पर चल रहते हैं वोमीगत इस्टेशनों से अगरा फोटर जामा मस्जीद के लिए काम होगा इसके अब चार अन्य स्टेशन, S.N. Medical College, आगरा कोलीज, राजा की मंडी और R.B.S. College भी अंडर ग्राउंड है ऐसे में ताज मेहल से लेकर पहले जामा मस्जिद तक सुरंग बनाई जाएगी और फिर यहां से हींग की मंडी होते हुए, S.N. Medical College, आगरा कोलीज, राजा की मंडी होते हुए, R.B.S. तक मेट्रो की सुरंग बनेगी साथ मेट्रो स्टेशन के लिए 2200 क्रोड रुपे के टेंडर 13 अक्टूबर को खोलेगा यह हैं अंडर ग्राउंड इस्टेशन, ताज महल, आगरा फोर्ट, जामा मस्जिद, S.N. Medical College, आगरा कोलीज, राजा की मंडी, R.B.S. कोलीज दोस्तों अगर वीडियो में जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो को जाजा सेर करें, कमेंट बॉक्स में राज दे सकते हैं, इस्टेग्राम के लिंक को डिस्क्रिप्सर में से फोलो कर सकते हैं, मिलते हैं नेक्स् रिल्मे